इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं प्रधानमंत्री आवास योजना के बारे में। जैसे कि मैं आपको बता दूं, अगर आप भी अपना प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए आवेदन कर दिए हैं बट अभी तक आपको आपका प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ नहीं मिला है। जैसे कि आप अपना प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए जब आप आवेदन करते हैं उस समय और कई सारे लोग भी अपना प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन करवाते हैं, लेकिन उन लोग में से काफी सारे लोग का आवास योजना का लाभ मिल जाता है, बट इसके अलावा और कई सारे लोग ऐसे भी होते हैं कि उनका प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ नहीं मिल पाता है। तो आप इस चीज को कैसे पता कर सकते हैं कि आपका जो आवेदन है वो रिजेक्ट किया गया है या फिर अभी पेंडिंग में रखा हुआ है या फिर उसे वेरीफाई कर दिया गया है। अगर आप इस चीज को जानना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में आपको मैं बहुत ही आसान प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो यार गाइस, जानने के लिए बने रहेंगे इस वीडियो को एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं। सो गाइज यार हमेशा की तरह सबसे पहले यहाँ पर हम लोग अपना मोबाइल फोन का गूगल क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे एंड ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे टैप करना है P M A Y G dot N I C dot in. लिखने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके पास कुछ इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ट्रिपल डॉट वाला बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से अपना मोबाइल फोन को आपको डेस्कटॉप साइड वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका मोबाइल फोन का स्क्रीन किसी लैपटॉप या डेस्कटॉप के स्क्रीन के जैसा यहाँ पर हो जाता है। तो अब आपको सिंपली यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे आवास सॉफ्ट वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे रिपोर्ट वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके पास कुछ इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो फिर से आपको यहाँ पे ट्रिपल डॉट वाला बटन पे क्लिक करके यहाँ पे डेस्कटॉप साइड वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है E F M S report. तो आपको सिंपली यहाँ पे तीन नंबर में beneficiary registered account project and verified वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके पास अब इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो अब आपको सिंपली यहाँ पे ऑल स्टेट वाला बॉक्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप जो भी स्टेट से यहाँ से बिलोंग करते हैं यहाँ से अपना स्टेट नेम आपको सिलेक्ट कर लेना है। अपना स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद आपको फिर से यहाँ पे सिलेक्ट वाला बॉक्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपका स्टेट में कितना यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सभी डिस्ट्रिक्ट नेम आ जाता है। यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद अब आपको सिंपली यहाँ पर फिर से सिलेक्ट वाला बॉक्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से अपना ब्लॉक नेम आपको सिलेक्ट कर लेना है। ब्लॉक नेम सिलेक्ट करने के बाद आपको फिर से यहाँ पे सिलेक्ट वाला बॉक्स पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से अपना ग्राम पंचायत नेम आपको सिलेक्ट कर लेना है कि आप कौन सा ग्राम पंचायत से बिलोंग करते हैं। इसके बाद अब आपको सिंपली यहाँ पे नीचे आना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं अपना state name, district name and block name और ग्राम पंचायत नेम यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर चुका हूँ। इसके बाद अब आपको सिंपली इस वाला कैप्चा को इस बॉक्स के अंदर आपको एंटर कर देना है। यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान से समझना है कि आपका कैप्चा यहाँ पर माइनस में भी कभी हो सकता है या फिर प्लस में भी हो सकता है। इसका आंसर यहाँ पर मैं प्लस करके दे देता हूँ। कैप्चा को एंटर करने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ पे सबमिट वाला बॉक्स पर आपको क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हैं तो आपके पास कुछ इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका ग्राम पंचायत में जितना कभी प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिल रहा है, उन सभी लोग का यहाँ पर नाम आ चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। गाइस यार, आपको भी सेम इसी प्रोसेस के माध्यम से आपको इस लिस्ट में आ जाना है। इस लिस्ट में आने के बाद सबसे फ़र्स्ट में यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर दिया हुआ रहेगा। इसके बाद यहाँ पे आपका बेनिफिशियरी नेम रहेगा। इसके बाद बेनिफिशियरी का कौन सा बैंक अकाउंट इसका आवास योजना में रजिस्टर है, उस बैंक का नाम यहाँ पे लिखा हुआ रहता है। इसके बाद यहाँ पर आपका स्टेटस में वेरीफाइड या फिर पेंडिंग या फिर रिजेक्ट यहाँ पर दिखता है। तो इसी लिस्ट में यहाँ पर देखना है और इसके बाद एक और यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है जो कि यहाँ पर लिखा हुआ रहता है रिजेक्ट रीजन। आपको भी सेम इसी लिस्ट में यहाँ पर अपना नाम को आपको देखना है कि आपका नाम वेरीफाइड में है या फिर पेंडिंग में है या फिर रिजेक्ट तो नहीं है। सबसे फ़र्स्ट में इस लिस्ट में अपना नाम को आपको देखना है। अपना नाम को देखने के बाद अगर आपका नाम में कुछ इस प्रकार से यहाँ पे शो कर रहा है, यानी कि यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट नेम नहीं लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पर स्टेटस में आप वेरीफाइड में भी नहीं दिख रहा है, ना ही पेंडिंग में दिख रहा है, ना ही फिर रिजेक्ट में लिखा हुआ है। आपको यहाँ पे टेंशन लेने की कोई भी बात नहीं है क्योंकि अभी जो आपका प्रधानमंत्री आवास योजना का जो डाटा था अभी आपका पेंडिंग में, इसके वजह से यहाँ पर आपका स्टेटस में ना ही आपका बैंक अकाउंट नेम यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर टेंशन लेने की कोई भी बात नहीं है। अगर आपका नाम यहाँ पर वेरीफाइड में दिख रहा है तो जो आपका प्रधानमंत्री आवास योजना का जो लाभ है वो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ से मिल जाएगा। इसके बाद और आपको सिंपली यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक अप्लीकेंट का आवास योजना का जो लाभ है यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस रिजेक्ट रीजन में यहाँ पे लिखा हुआ है reject by bank as the account number does not exist. तो अगर आपका भी रिजेक्ट रीजन में कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिख रहा है तो अब आपको क्या करना है, ये प्रोसेस को हम लोग अब जान लेते हैं। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर को आपको नोट करके रख लेना है। नोट करने के बाद आपको अपना आधार कार्ड का जीरोक्स और पासबुक का जीरोक्स एंड अपना जॉब कार्ड यानी कि अपना श्रमिक कार्ड का जीरोक्स आपको करवा लेना है। इन तीनों डॉक्यूमेंट को जीरोक्स करवाने के बाद अपना रजिस्ट्रेशन नंबर को भी आपको नोट करके रख लेना है। इसके बाद आपको अपना ग्राम पंचायत प्रधान के पास आपको जाना है। उनके पास जाने के बाद आपको ये सभी डॉक्यूमेंट को वहाँ पर दे देना है। देने के बाद आपको उनसे बोलना है कि आप जो प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए आवेदन किए थे उस आवेदन को मेरा बैंक अकाउंट के वजह से यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया है, मुझे अपना दूसरा बैंक अकाउंट को उसमें वेरीफाइड करवाना है। इतना कुछ वहाँ पर बोलने के बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा उस रजिस्ट्रेशन नंबर से उसका स्टेटस को वहाँ पर वो ट्रैक करेंगे। ट्रैक करने के बाद आपका जो रिजेक्ट रीजन रहेगा रीजन को पढ़ के इसके बाद जो आगे का प्रोसेस रहेगा वहाँ पर वो आपका प्रोसेस कर देंगे। इसके अलावा और कई सारे अप्लीकेंट का यहाँ पर आवास योजना का लाभ नहीं मिलता है क्योंकि उनका भी कुछ इसी रीजन के वजह से यहाँ पर प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ नहीं मिलता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक और अप्लीकेंट का इसी प्रकार से यहाँ पर आवास योजना को रिजेक्ट कर दिया गया। आपका इसी रीजन की वजह से आपका जो आवास योजना का जो लाभ होता है आप नहीं ले पाते हैं, क्योंकि आपका इसी रीजन की वजह से आपका आवास योजना को यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाता है। गाइज यार आशा करता हूँ कि अब आप अपना प्रधानमंत्री आवास योजना लिस्ट में अपना नाम वेरीफाइड में है या फिर पेंडिंग में है या फिर किसी कारण से रिजेक्ट है, अब यहाँ से आप जान सकते हैं। अगर इस वीडियो में दिया हुआ जानकारी अगर आपको पसंद आया होगा तो गाइज यार इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।